नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आप सभी के अपने चैनल Gautamonlinestudy में। तो आज का जो ये वीडियो है हमारा, जो आपके mppsc and vyapam के जो एग्जाम्स में आपने देखा होगा कि आयु के बारे में बहुत बड़ा जो आपके गड़बड़ी चल रहा था, एज कम कर दी गई थी आपके जो mppsc and vyapam के एग्ज़ाम के जो एस्पिरेंट रहेंगे, ठीक है, जिसमें कि आपके 40 ईयर से 35 कर दी गई थी और अदर स्टेट की इंक्रीज कर दी गई थी। तो ये सभी जो किया गया था, इसकी वजह से आपके आंदोलन चल रहा था, जो एमपी के जो आपके मध्य प्रदेश के जो एस्पिरेंट हैं, स्टूडेंट्स हैं, उनका आंदोलन चल रहा था। उस आंदोलन के बाद क्या रिजल्ट आया है, एक तरह से आप देख सकते हैं कि जो सिर्फ ऑफिशियल होना बाकी है और आपको एक तरह से ये जानकारी मिल जाएगी इस वीडियो के माध्यम से कि अब आयु का जो क्राइटेरिया है क्या रहेगा, ठीक है। लास्ट तक देखना है, लास्ट तक देखना है, पूरी जानकारी आपको दी जाएगी इस वीडियो में। चलिए स्टार्ट करते हैं। और अगर आप नए हैं तो चैनल को Subscribe कर लीजिएगा और Bell icon press कर लीजिएगा, जिससे कि नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहे, और शेयर करिएगा वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा। देखिए इसमें क्या बताया गया, इसमें क्या बताया गया कि सरकारी नौकरियों में आयु सीमा बढ़ाने पर जो आपके मंत्रियों में विवाद चल रहा है, मंत्रियों में विवाद चल रहा है आपके आयु सीमा बढ़ाने पर, ठीक है। तो क्या बोला गया है, देखिए, सरकारी नौकरियों के लिए अधिकतम आयु सीमा 35 ईयर्स करने से प्रदेश के जो सामान्य वर्ग के हो रहे 5 साल के नुकसान का मुद्दा बुधवार को कैबिनेट में उठा। इस मुद्दे पर मंत्री जब एक साथ अपनी बात रखने लगे तो बहस जैसी स्थिति निर्मित हो गई, यानी कि आपस में बहस करने लगे जो आपके मंत्री थे। फिर, फिर क्या हुआ, उच्च शिक्षा मंत्री जीतू पटवारी विस्तार से बता रहे थे कि किस तरह मामला आपके सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होने से पहले ही वापस ले लिया गया, इसे दिख इसे दिखवाया जा रहा है। इस दौरान सिंधिया समर्थक व खाद्य मंत्री प्रद्युमन सिंह तोमर किसी दूसरे विषय को उठाने लगे तो सूत्रों के मुताबिक मुख्यमंत्री ने उन्हें समझाया कि पहले एक विषय पूरा हो जाए तब दूसरा उठाया जाए, लेकिन तोमर बात कहते रहे, जिस पर लोक स्वास्थ्य यंत्र यांत्रिकी मंत्री सुखदेव पांसे समेत कुछ अन्य मंत्रियों ने तोमर को टोकते हुए कहा कि यदि सभी एक साथ बात करेंगे तो कैसे सुनाई देगी। इस बात को लेकर तोमर नाराज हो गए और पांसे जो आपके सुखदेव पांसे, जिन्होंने कहा कि ऐसा नहीं चलेगा। सामान्य प्रशासन मंत्री जो कि आपके गोविंद सिंह ने कहा कि सामान्य वर्ग की आयु सीमा कम हो रही है, यह हमारी जानकारी में नहीं था। अन्य मंत्रियों ने भी कहा फैसले के बाद लोग आपत्तियां लेकर आ रहे हैं, ठीक है। तो देखिए, जो आपके इनमें से जो आपके मंत्रियों के जो आपस में जब एक साथ बातें हुई, जो बहस हुई, जिसमें कि बहुत से जो मंत्री थे उन्होंने कहा कि यह जानकारी हमें नहीं थी कि आपके सामान्य वर्ग के जो एस्पिरेंट रहेंगे उनकी एज कम की जा रही है, ऐसा सब कुछ बोल रहे हैं, ठीक है। एक बात यहाँ पे भी आप ध्यान दीजिएगा, मंत्री जब एक साथ बात करने लगे तो सुखदेव पांसे ने टोका तो प्रद्युमन सिंह तोमर क्या बोले कि ऐसा नहीं चलेगा। अब देखिए, अब देखिए जो मेन पॉइंट है आपको जानना जरूरी है क्या कि 40 वर्ष हो सकती है अधिकतम आयु सीमा, यानी कि फिर से 40 वर्ष हो सकती है। आप देख सकते हैं ये वाला जो पॉइंट है आप इसको देख लीजिए थोड़ा सा। देखिए क्या बोला गया इसमें कि बैठक पर इस बात पर सहमत बनी कि आयु सीमा बढ़ाने के मामले का विधि विभाग से परीक्षण कराया जाए। छत्तीसगढ़ की तर्ज पर यहाँ भी 40 साल अधिकतम आयु सीमा की जा सकती है। माना जा रहा है कि सरकार सभी के लिए एक समान 40 वर्ष अधिकतम आयु सीमा करने का फैसला कर सकती है, यानी कि सभी के लिए क्या करेगा, 40 ईयर कर देगा, सभी के लिए 40 ईयर करने का फैसला कर सकती है सरकार, ऐसा हो सकता है। अब जब एक तरह से आपका ऑफिशियल फैसला जो आएगा उसके बारे में हम आपको अपडेट देते रहेंगे। जो अभी हमें एक जानकारी मिली है इसके बारे में अपडेट मिला है तो बहुत से लोगों को जानकारी होगी, जिन्हें नहीं है उसके लिए वीडियो बनाया जा रहा है। तो लाइक करिएगा अगर आपको जानकारी सही लगी हो एंड शेयर करिएगा ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है। और अगर आप नए हैं और चैनल को Subscribe नहीं किया तो Subscribe कर लीजिएगा और Bell icon प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहे हर तरह की अपडेट की। तो मिलते हैं फिर हम नेक्स्ट अपडेट में। Thank you.